दोस्तों, अगर आप भी एक वीडियो क्रिएटर हो, यूट्यूब, फेसबुक इनके लिए वीडियो बनाते हो तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाला है। आज के वीडियो में आपको एक बहुत ही कमाल का video editing software बताने जा रहा हूँ। ये video editing software आप अपने लो एंड pc पर भी यूज़ कर सकते हो और इस सॉफ्टवेयर के अंदर आपको तमाम फीचर्स देखने को मिल जाएंगे जो कि एक video editing software में होने चाहिए। इसके अलावा इसे यूज़ करना भी बहुत ही आसान है। तो आइए चलते हैं अपने pc पर और देखते हैं कौन सा है ये video editing software. दोस्तों, ये video editing software बहुत ही कमाल का सॉफ्टवेयर है। इसके अंदर आपको बहुत सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। इसे यूज करना बहुत ही आसान है। सबसे पहले आपको अपने pc पर एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना होगा। इस सॉफ्टवेयर का डाउनलोड लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आपको उस लिंक पर क्लिक कर देना है। जब आप उस लिंक पर क्लिक करोगे आप TunesKit की इस वेबसाइट पर पहुंच जाओगे। acemovi video editor को आप विंडोज और मैक दोनों पर यूज कर सकते हो। ये Windows 11, Windows 10, Windows 8.1, Windows 8, Windows 7, Vista, XP सब पर ये काम करता है। अगर आपका OS 64 bit है या 32 बिट है तो दोनों पर ही ये काम करेगा। यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है फ्री ट्रायल, आपको फ्री ट्रायल के बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप फ्री ट्रायल पर क्लिक करोगे नीचे की साइड यहाँ पर एक EXE file download हो जाएगी। सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने के बाद जब आप इसे ओपन करोगे तो इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर acemovi की ब्रांडिंग दी गई है, फाइल का ऑप्शन मिलता है, एडिट का ऑप्शन मिलता है, व्यू का ऑप्शन मिलता है, एक्सपोर्ट का ऑप्शन मिलता है। इसके अलावा यहाँ पर आप देख रहे हो इंपोर्ट और रिकॉर्ड दो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर आप अपनी वीडियो या ऑडियो को अगर रिकॉर्ड करना चाहो तो वो भी आप यहाँ पर कर सकते हो। अपने वेबकैम को यूज करके अपनी वीडियो को आप यहाँ पर रिकॉर्ड भी कर सकते हो। इसमें आप वीडियो को एडिट तो कर ही सकते हो, साथ ही साथ आप यहाँ पर स्क्रीन भी रिकॉर्ड कर सकते हो, यानी इसके अंदर हमें स्क्रीन रिकॉर्डर भी मिल जाता है। आपको सिंपल रिकॉर्ड पर क्लिक करना है। जैसे ही आप रिकॉर्ड पर क्लिक करते हो acemovi रिकॉर्डर ओपन हो जाता है। ये एक बहुत ही बेहतरीन स्क्रीन रिकॉर्डर है। यहाँ पर आप देख रहे हो, यहाँ से हम स्क्रीन के साइज को सिलेक्ट कर सकते हैं, कौन से एरिया को आप रिकॉर्ड करना चाहते हो। यहाँ से हमें वेबकैम का ऑप्शन मिल जाता है। इसके बाद यहाँ पर सिस्टम ऑडियो का ऑप्शन दिया गया है। आप चाहते हो आपके pc, आपके सिस्टम की ऑडियो यहाँ पर रिकॉर्ड हो तो उसे आप यहाँ से इनेबल डिसेबल कर सकते हो। यहाँ पर हमें माइक का ऑप्शन मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पर एक स्क्रीन रिकॉर्ड का ऑप्शन आ रहा है, screen record, sound record, camera record. तो फिलहाल हमने इसे स्क्रीन रिकॉर्ड पर सेट कर रखा है। अगर आप कैमरा रिकॉर्ड करना चाहते हो तो आपको यहाँ पर कैमरा रिकॉर्ड सिलेक्ट करना होगा। कैमरा रिकॉर्ड पर आप क्लिक करोगे तो आपका ये जो वेबकैम है यहाँ पर शो होने लगेगा और आप यहाँ से वीडियो भी शूट कर सकते हो। अगर आप ऑडियो को रिकॉर्ड करना चाहते हो तो आप केवल साउंड रिकॉर्ड पर क्लिक कर दो, आपकी साउंड यहाँ पर रिकॉर्ड हो जाएगी। तो हम यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्ड पर क्लिक कर देते हैं और यहाँ से हम सिलेक्ट कर लेते हैं सिलेक्ट एरिया टू रिकॉर्ड। ये मैंने यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया और उसके बाद सिंपल आपको यहाँ रिकॉर्ड के बटन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर काउंटडाउन स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद हमारी रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो आप देख रहे हो ये वाला एरिया हमारा यहाँ पर रिकॉर्ड हो रहा है। तो ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग कंप्लीट होने के बाद आपको स्टॉप के बटन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इस रिकॉर्डिंग को बंद करोगे, एंड करोगे, ये रिकॉर्डिंग आपके video editing software के मीडिया फोल्डर में दिखाई देने लगती है। स्क्रीन रिकॉर्डिंग हमने की, वो हमारी यहाँ पर शो हो रही है। इसको हम यहाँ पर ऐड कर देते हैं, टाइमलाइन पर ऐड कर देते हैं और उसके बाद यहाँ पर इसे प्ले करके आप देख सकते हो, इसका प्रीव्यू देख सकते हो, इसको एडिट कर सकते हो। अगर आपने पहले से कोई वीडियो बना रखी है उसे आप एडिट करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको इंपोर्ट के बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को यहाँ पर ऐड कर लेना है। यहाँ पर भी इंपोर्ट का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ से भी आप अपनी वीडियो को यहाँ पर ऐड कर सकते हो। इंपोर्ट पर क्लिक करेंगे और यहाँ से मैं वीडियो ले लेता हूँ। ये तीनों वीडियो मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ और इन्हें हम ओपन पर क्लिक कर देते हैं। तो आप देख रहे हो हमारी तीनों वीडियो यहाँ पर इंपोर्ट हो चुकी है। जो भी मीडिया हम यहाँ ऐड करते हैं, चाहे वो हमारी इमेज हो, ऑडियो हो, वीडियो हो, जो भी आप ऐड करोगे वो आपको इसी फोल्डर में दिखाई देगी। यानी जो मीडिया फोल्डर है इसके अंदर आपका सारा मीडिया यहाँ पर शो होगा। यहाँ पर सबसे पहले ये जो फाइल का ऑप्शन आ रहा है, फाइल के बटन पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा प्रोजेक्ट सेटिंग्स। प्रोजेक्ट सेटिंग्स पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ से आपको इसका रेजोल्यूशन वगैरह सेट कर लेना है कि आप अपनी वीडियो को किस क्वालिटी में रखना चाहते हैं। यहाँ पर आप 4K की वीडियो भी रख सकते हो। यहाँ से हमने इसे सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ से हम फ्रेम रेट भी सेट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर 30 FPS कर देता हूँ। फ्रेम रेट 30 FPS हमने यहाँ सेट कर लिया। उसके बाद ओके पर क्लिक कर दो, हमारे प्रोजेक्ट की यहाँ सेटिंग हो गई। अब उसके बाद यहाँ पर हमारा मीडिया हमने पहले ही ऐड कर लिया है। अब आपको अपना जो वीडियो है, मान लीजिए ये वाला वीडियो हम एडिट करना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पहले हमें टाइमलाइन पर ऐड करना होगा। ये वाला जो एरिया आप देख रहे हो ये होता है टाइमलाइन। यहाँ पर हमें अपनी वीडियो को ऐड करना होता है, तभी हम उसे एडिट कर पाते हैं। तो जैसे ही आप वीडियो के ऊपर कर्सर लेके जाते हो, यहाँ पर एक प्लस का बटन आपको दिखाई दे रहा है। अगर आप प्लस के बटन पर क्लिक कर दोगे तो ये आपका टाइमलाइन में ऐड हो जाएगा। इसके अलावा आप इसे ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हो। सिंपल इसको उठा के आप यहाँ पर रख दोगे तब भी ये ऐड हो जाएगा आपकी टाइमलाइन में। तो यहाँ पर हम प्लस के बटन पर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करेंगे आप देख सकते हो हमारा वीडियो टाइमलाइन के अंदर ऐड हो चुका है और हमारे वीडियो का प्रीव्यू यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पर ये मैसेज आ रहा है match to media, keep project setting, ये दो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं। तो हम यहाँ पर कीप प्रोजेक्ट सेटिंग पर क्लिक कर देंगे। अब आप देख रहे हो हमारा वीडियो यहाँ पर ऐड हो चुका है और इस वीडियो का प्रीव्यू आपको यहाँ दिखाई दे रहा है। ये है इसकी प्रीव्यू विंडो। यहाँ पर आप इस वीडियो को प्ले करके भी देख सकते हो। जैसे मैं ये हो गई हमारी प्रीव्यू विंडो और प्रीव्यू विंडो के नीचे यहाँ पर ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। ये प्ले का ऑप्शन आ रहा है, स्टॉप का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ से आप वीडियो को प्ले, स्टॉप ये सब कर सकते हो। कैमरे का ये जो सिंबल है, यहाँ से आप स्नैपशॉट ले सकते हो। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करोगे इसका फोटो क्लिक हो जाएगा और यहाँ पर आपका मीडिया फोल्डर में जाके सेव हो जाएगा। ये आप देख सकते हो स्नैपशॉट हमारा यहाँ आ चुका है। इसके अलावा यहाँ पर स्पीकर का बटन है, इससे आप इसके वॉल्यूम को कम या ज़्यादा कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है, इससे आप ये प्रीव्यू विंडो है इसे आप डिटैच कर सकते हो। जैसे ही आप इस पर प्रेस करोगे ये हमारा जो प्रीव्यू विंडो थी ये डिटैच हो गई, अलग हो गई है। अब आपको फिर से अगर अटैच करना है तो यहाँ पर फिर से क्लिक कर दो, ये फिर से यहाँ पर अटैच हो जाएगी। इसके अलावा एक और भी कमाल की चीज़ मैं आपको बता दे रहा हूँ। यहाँ पर जो हमने जैसे मान लीजिए हमने ये वीडियो ऐड किया है, इस वीडियो को हमने सिलेक्ट कर लिया। जैसे ही आप यहाँ पर सिलेक्ट करोगे तो ऊपर की साइड यहाँ पर आपको इसकी सारी सेटिंग्स देखने को मिल जाएंगी कि आप इसके अंदर बहुत सारी सेटिंग्स कर सकते हो। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिल रहे हैं, वीडियो, ऑडियो और कलर। यानी यहाँ से हम वीडियो की सेटिंग कर सकते हैं। आप देख रहे हो ट्रांसफॉर्म कर सकते हो इसको, इसकी ओपेसिटी को आपको कम करना है, ज़्यादा करना है, जिस जो भी आपको रखनी है वो यहाँ से आप कम कर सकते हो। इसे आप रोटेट भी कर सकते हो, यहाँ पर इस तरह से हम रोटेट करना चाहें रोटेट कर सकते हैं। यहाँ से हम इसके साइज को जूम इन जूम आउट कर सकते हैं। अगर आप चाहो तो यहाँ से इसके साइज को भी स्केल कर सकते हो, पोजीशन चेंज कर सकते हो। इसके अलावा इसके अंदर हमें क्रोमा की का ऑप्शन भी मिल जाता है। साथ ही साथ नीचे यहाँ पर कंपोस्टिंग का ऑप्शन भी आ रहा है। यहाँ से डी नॉइज, शार्पनेस, ये सारी सेटिंग्स हम यहाँ से कर सकते हैं। इसके अलावा ब्लेंड मोड भी इसके अंदर दिख जाता है, नॉर्मल, लाइट एंड मल्टीप्लाई। इसके बाद यहाँ पर ऑडियो का ऑप्शन आ रहा है। वीडियो के अंदर जो आपकी ऑडियो है उसे भी आप एडिट कर सकते हो। ऑडियो पर क्लिक करो, यहाँ पर आप इसके वॉल्यूम को कम ज़्यादा कर सकते हो, इसकी पिच को आप चेंज कर सकते हो। फेड इन फेड आउट का ऑप्शन मिल जाता है, डी नॉइज का ऑप्शन मिल जाता है, इक्वलाइजर का ऑप्शन मिल जाता है। इसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन है कलर का, कलर पर आप क्लिक करो, आप इसकी ब्राइटनेस वगैरह को चेंज कर सकते हो। जैसे ब्राइटनेस कम करनी है, ज़्यादा करनी है, वो आप यहाँ से इसकी ब्राइटनेस वगैरह सेट कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर भी हमें कुछ ऑप्शन दिए गए हैं। ये है अंडू का ऑप्शन, ये है डिलीट का ऑप्शन, ये है कट के लिए, और ये है स्पीड को कम या ज़्यादा करने के लिए। आप अपने वीडियो की स्पीड को कम या ज़्यादा भी कर सकते हो। ये रिवर्स का ऑप्शन यहाँ पर आ रहा है, वीडियो को रिवर्स अगर प्ले करना हो तो वो भी आप कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पर आपको की फ्रेमिंग का ऑप्शन भी मिल जाता है। ये भी बहुत ही कमाल का फंक्शन है, फीचर है। की फ्रेमिंग का ऑप्शन भी इसके अंदर दिया गया है। क्रॉप और जूम का ऑप्शन हमें इसके अंदर मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पर एडवांस एडिट का ऑप्शन भी मिल जाता है। और सबसे बड़ी चीज़ ये है, यहाँ पर हमें वॉइस ओवर का ऑप्शन भी मिल जाता है। अगर आप यहाँ पर कोई वॉइस ओवर ऐड करना चाहते हो तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हो। रिकॉर्ड ए वॉइस ओवर का ऑप्शन यहाँ दिया गया है। इसके अलावा मार्कर ऐड करना हो तो मार्कर भी आप इसके अंदर ऐड कर सकते हो। साथ ही साथ जूम टू फिट का ऑप्शन आ रहा है, यानी इस स्क्रीन को जो हमारी टाइमलाइन है इसको आप बड़ा करना चाहते हो, जूम इन या जूम आउट करना चाहते हो, फिट करना चाहते हो, वो भी हम यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पर आप इस तरह से माउस से इसको और भी इस तरह से कर सकते हो जिससे ये क्लियर दिखाई दे। इसके अलावा इस video editing software के अंदर सबसे कमाल की बात यह है कि इसके अंदर हमें मल्टी लेयर का ऑप्शन मिल जाता है, यानी मल्टी ट्रैक का ऑप्शन मिल जाता है। इसके अंदर आप जितनी चाहो उतनी ट्रैक ऐड कर सकते हो, चाहे वो ऑडियो ट्रैक हो या वीडियो ट्रैक हो। अगर आपको कोई नया ट्रैक ऐड करना है तो ये प्लस का बटन आ रहा है, इस पर आप क्लिक कर दो और नया ट्रैक आप ऐड कर सकते हो।
ऑडियो ट्रैक, वीडियो ट्रैक इसके अंदर हम ऐड कर सकते हैं। ये बहुत ही कमाल का मुझे फीचर इसका लग रहा है। तो यहाँ पर हम एडिट करके देख लेते हैं अपने वीडियो का कोई पार्ट अगर आपको कट करना है तो यहाँ पर इस तरह से मैं इसे लेके जाऊंगा, कर्सर को मैं इस तरह से लेके जाऊंगा। मान लो मुझे यहाँ से इस वीडियो को कट करना है, ठीक है, तो मैं इसे यहाँ छोड़ दूंगा। उसके बाद ये जो कट का ऑप्शन आ रहा है इस पर मैं क्लिक कर दूंगा, हमारी वीडियो यहाँ से ये कट हो गई। ये जो इतना पोर्शन है इसे इस वाले पोर्शन को हटाना चाहता हूँ, एक बार फिर से मैं यहाँ से कट कर दूंगा तो ये जो हमारा बीच का पोर्शन है, बीच वाला हिस्सा अलग हो गया। अब इसे हमें सिंपल डिलीट कर देना है। इसे सिलेक्ट करो और यहाँ पर डिलीट का बटन आ रहा है, इस पर क्लिक कर दो, ये हमारा हिस्सा यहाँ से डिलीट हो गया। उसके बाद इन दोनों को इस तरह से मिला देंगे, ये हमारे दोनों इस तरह से ऐड हो गए। इसके अलावा एक चीज़ मैं आपको और बता दे रहा हूँ, जैसे आपने ये वीडियो सिलेक्ट किया उसके बाद अगर आप राइट क्लिक करोगे तब भी आपको ये सारे ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको कट का ऑप्शन मिल जाएगा, कॉपी का मिल जाएगा, डिलीट का मिल जाएगा, रिपल डिलीट का मिल जाएगा, स्प्लिट का ऑप्शन मिल जाएगा, सारे ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। डिटैच ऑडियो का ऑप्शन भी इसके अंदर दिया गया है, यानी जो वीडियो के अंदर आपका ऑडियो ट्रैक है, अगर आप चाहते हो उस ऑडियो ट्रैक को अलग करना, वीडियो से अलग करना, तो वो आप यहाँ से डिटैच ऑडियो पर क्लिक करके उस ऑडियो को डिटैच कर सकते हो, अलग कर सकते हो। इसके अलावा यहीं से आप स्पीड भी कम या ज़्यादा करना चाहो, अपने वीडियो की स्पीड को कम या ज़्यादा करना चाहो तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हो। साथ ही साथ किसी फ्रेम को फ्रीज करना हो, फ्रीज फ्रेम अगर आप ऐड करना चाहते हो तो वो आप ऐड फ्रीज फ्रेम पर क्लिक करके उसे भी यहाँ से ऐड कर सकते हो। आप वीडियो का रिवर्स डायरेक्शन में अगर प्ले करना चाहते हो, यहाँ पर रिवर्स पर क्लिक करके आप रिवर्स प्ले कर सकते हो अपनी वीडियो को। तो ये सारे ऑप्शन राइट क्लिक करोगे तब भी मिल जाते हैं और यहाँ पर भी ये सारे शॉर्टकट दिए गए हैं, यहाँ से भी आप इनको यूज कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर हमें बहुत सारे इफेक्ट भी देखने को मिल जाते हैं, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर इस साइड आप देखोगे, यहाँ पर आपको कुछ फोल्डर्स टाइप के दिखाई दे रहे हैं। सबसे पहला फोल्डर है ये मीडिया फोल्डर है। जो भी मीडिया आप यहाँ पर ऐड करोगे वो सारा मीडिया आपका इस फोल्डर के अंदर ही दिखाई देगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक एलिमेंट का ऑप्शन मिल जाता है। एलिमेंट्स के अंदर आपको बहुत सारे एलिमेंट्स यहाँ पर दिए गए हैं। इनमें से किसी भी एलिमेंट को अगर आप अपने वीडियो के अंदर ऐड करना चाहते हो तो वो भी आप यहाँ पर बहुत ही आसानी से कर सकते हो। मान लीजिए ये वाला एलिमेंट हम ऐड करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर दो ऑप्शन है, प्लस के बटन पर क्लिक करके भी आप इसे ऐड कर सकते हो, इसके अलावा ड्रैग एंड ड्रॉप करके भी आप ऐड कर सकते हो। यहाँ से ड्रैग करूंगा और यहाँ ड्रॉप कर दूंगा तो ये एलिमेंट हमारे वीडियो के अंदर आ चुका है। ये आप देख रहे हो, ये हमारा यहाँ वीडियो के अंदर आ गया। ये अगर साइड में आपको रखना है, सिंपल इसको यहाँ से सीधा उठाओ और जहां भी आपको इसे रखना है वहां इसे आप रख सकते हो। और इसको आप रिसाइज करना चाहो रिसाइज भी कर सकते हो। इसके अलावा जो इस साइड इसकी सेटिंग आ रही है, मान लीजिए हमने यहाँ एलिमेंट को सिलेक्ट कर लिया है तो ये जो हमारी सेटिंग्स थी ये सेटिंग्स हमारी चेंज हो चुकी हैं। अब ये हमारी एलिमेंट की सेटिंग हो गई, देख रहे हो आप, इमेज और कलर, यानी आप इस इमेज के कलर को चेंज करना चाह रहे हो, इसकी ओपेसिटी को कम या ज़्यादा करना चाह रहे हो तो इस तरह से आप इसकी ओपेसिटी को कम या ज़्यादा कर सकते हो। इसे रोटेट करना चाहो आप इसे इस तरह से रोटेट कर सकते हो, स्केल कर सकते हो, जूम इन जूम आउट कर सकते हो। इस तरह से आप एलिमेंट को भी यहाँ पर एडिट कर सकते हो। तो ये एलिमेंट हमारे वीडियो में एडिट हो गया है। तो इसके बाद एलिमेंट के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन दिया गया है ऑडियो का। अगर आप बैकग्राउंड म्यूजिक यूज़ करना चाहते हो, ऐड करना चाहते हो तो यहाँ पर बहुत सारे म्यूजिक पहले से दिए गए हैं, इनमें से भी आप यूज़ कर सकते हो। और आप चाहो अपना कोई म्यूजिक ऐड करना वो भी आप कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर साउंड इफेक्ट्स भी आपको मिल जाते हैं, इन साउंड इफेक्ट को भी आप यूज़ कर सकते हो। उसके बाद नंबर आता है टेक्स्ट का। यहाँ पर टेक्स्ट का ऑप्शन दिया गया है, इसके अंदर बहुत सारे आपको टाइटल देखने को मिल जाएंगे। टाइटल वगैरह ऐड करने हैं, टेक्स्ट वगैरह ऐड करने हैं तो इनके आपको टेक्स्ट टेम्पलेट्स दिए गए हैं। आप अगर किसी टेक्स्ट को, टेम्पलेट को ऐड करना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो। यहाँ पर आपको बहुत सारे टेक्स्ट टेम्पलेट देखने को मिल जाते हैं। टेक्स्ट टेम्पलेट है, स्टैटिक है, इस तरह के आपको स्टैटिक टेम्पलेट भी मिल जाएंगे, डायनामिक हैं, इस तरह के टाइटल भी देखने को मिल जाएंगे। तो मान लो मैं इसे यूज़ करना चाहता हूं तो मैं सिंपल यहाँ प्लस के बटन पर क्लिक कर दूंगा, ये हमारा ऐड हो गया। आप देखो कुछ इस तरह का ये दिखाई देगा। अब ये जो टेम्पलेट है, टेक्स्ट टेम्पलेट है, इसको आप एडिट कर सकते हो। इस साइड आप देखोगे यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है टेक्स्ट वन, टेक्स्ट टू, टेक्स्ट थ्री। यहाँ पर आप जो भी लिखना चाहो वो आप लिख सकते हो। और इसके अलावा आप इसके साइज को कम या ज़्यादा करना चाहो तो यहाँ से आप इसके साइज को कम ज़्यादा कर सकते हो। ये हमारा टेक्स्ट आ गया। तो इस तरह से आप यहाँ पर टेक्स्ट को ऐड कर सकते हो। इनमें से जो आप चाहो वो आप ऐड कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है इफेक्ट का। इसके अंदर आपको बहुत सारे इफेक्ट्स मिल जाते हैं, फिल्टर्स मिल जाते हैं, ओवरलेज मिल जाते हैं। इसके बाद जो अगला ऑप्शन है ये है ट्रांजिशंस का। यहाँ पर ट्रांजिशन इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं, बहुत सारे ट्रांजिशन यहाँ पर दिए गए हैं। मान लो ये ट्रांजिशन हम लगाना चाहते हैं तो हम इसे यहाँ रख देंगे और फिर से एक बार प्ले करेंगे। आप देख सकते हो ये वाला ट्रांजिशन इफेक्ट हमारा लग गया, तो ये काफ़ी बढ़िया लग रहा है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक एनिमेशन का ऑप्शन मिल जाता है, इसमें से आप एनिमेशंस वगैरह भी ऐड करना चाहो तो कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पर एक रीजनल इफेक्ट का ऑप्शन आता है, ये रीजनल इफेक्ट भी आप यूज़ कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर एक स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन दिया गया है। आप चाहते हो एक ही साथ एक स्क्रीन पर एक से ज़्यादा वीडियो आप शो करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको बहुत सारे डिज़ाइन देखने को मिल जाते हैं। तो जब आपकी वीडियो यहाँ पर एडिट हो जाए, आपने पूरी वीडियो एडिट कर ली, उसके बाद अब आपको सिर्फ यहाँ पर एक्सपोर्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप एक्सपोर्ट पर क्लिक करोगे, अब यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो कि आप अपने वीडियो को किस फॉर्मेट में सेव करना चाहते हो। अपने वीडियो का नाम यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर अब आपको एक्सपोर्ट पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर एक मैसेज आ रहा है, the trial version export video with a watermark, यानी इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप इसका ट्रायल वर्जन यूज़ कर रहे हो तो आपके वीडियो में acemovi video editor का आपको वाटरमार्क देखने को मिलेगा। तो सीधी सी बात यह है, अगर आपको ये video editor पसंद आया है, आप इसे यूज़ करना चाहते हो तो सीधा आपको इसे बाय कर लेना है। यहाँ पर बाय नाउ के बटन पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप बाय नाउ के बटन पर क्लिक करते हो, इनके सारे प्लान्स आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। One year plan, one month plan, life time plan. तो मुझे तो लाइफ टाइम प्लान सबसे बढ़िया लग रहा है, क्योंकि सेवेंटी यूएस डॉलर में आप इसे पूरे लाइफ टाइम यूज़ कर पाओगे और हमेशा के लिए यहाँ पर सारे फीचर्स मिलेंगे, कोई वाटरमार्क इसमें नहीं आएगा, अनलिमिटेड डाउनलोड मिलेगा, life time free tech support यहाँ पर मिल जाएगा। इसके अलावा thirty day money back guarantee भी इसमें मिल रही है। अगर आपको थर्टी डेज में ये पसंद नहीं आता है, कोई दिक्कत आपको लगती है, तो आपके पैसे वापस हो जाएंगे तीस दिन के अंदर अंदर। तो दोस्तों, जैसे कि आपने देखा, बहुत ही कमाल का video editing software है, इसे यूज करना बहुत ही आसान है। इसके अलावा इसे आप अपने लो एंड pc पर भी यूज कर सकते हो। साथ ही साथ इसके अंदर ऐसे ऐसे फीचर्स आपको देखने को मिल जाएंगे जो कि बहुत महंगे महंगे सॉफ्टवेयर्स के अंदर ही हमें मिलते हैं। आपको ये video editing software कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।